Hi guys, welcome और welcome back to the channel. तो गाइस अब जो है फेस्टिवल स्टार्ट हो चुका है और जैसे ही फेस्टिवल ख़त्म होगी वेडिंग फंक्शन स्टार्ट होने वाला है। तो जो भी आप फेस्टिवल में घूम फिर रहे हैं या फिर घर में शादियां हैं या फिर वेडिंग होने वाली है, तो हम सब कोई ना कोई अच्छा सा फेस पैक ढूंढ रहे होते हैं या फिर अलग-अलग सा फेशियल करवा रहे होते हैं, महंगे-महंगे पार्लर में जाके महंगा-महंगा सा फेशियल करवा रहे होते हैं, अलग-अलग से ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं। अगर आप भी ये सब करवा रहे हैं तो आज मैं आपके साथ एक अच्छा सा फेस पैक शेयर करने वाली हूँ। इन सब के साथ आप ये वाला जो फेस पैक है इसे भी ट्राई कीजिएगा। आपको जो भी पार्लर में ट्रीटमेंट वगैरह करवाना है आप करवा सकते हैं, जो भी आप क्रीम वगैरह यूज़ करते हैं यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ आप ये वाला जो फेस पैक है इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आपके स्किन को इवन टोन करने में हेल्प करेगा। अगर आपके स्किन पे जो दाग धब्बे हैं इन सबको घटाने में हेल्प करेगा। साथ ही साथ अगर टैनिंग की प्रॉब्लम हो गई है उसे भी कम करने में हेल्प करेगा। साथ ही साथ जो स्किन का टेक्सचर है उसे भी स्मूथ करने में हेल्प करेगा। तो जब ये सारी प्रॉब्लम आपके चेहरे पे होती है तो आप देखते हैं कि जब आप मेकअप लगाते हैं तो मेकअप अच्छा नहीं लगता है। तो जो भी लोग मेकअप करना चाहते हैं या फिर जो वुड बी ब्राइड हैं, आने वाले घर में आपके शादी फंक्शन में आपको अच्छा दिखना है या फिर खुद की शादी है, इन सब के लिए अगर आप कोई अच्छा सा फेस पैक ढूंढ रहे हैं तो ये वाला फेस पैक आप बना के रखिए अपने पास और इसे लगाना करना बहुत ईजी है। इसका रिजल्ट भी काफ़ी अमेजिंग मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस फेस पैक को बनाना, देखना है किस तरह से इसे बनाना है और लगाना है। तो इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो हमें यहाँ पे चाहिए होगी वो है, हमें चाहिए चंदन पाउडर। अच्छा, चंदन पाउडर जो है हम यहाँ पे लेने वाले हैं वन टीस्पून। आप चाहें तो इसे ज़्यादा ही बना के रख सकते हैं, मैंने फ़िलहाल इतना ही बनाया हुआ है। तो वन टीस्पून हम लेने वाले हैं चंदन पाउडर। चंदन पाउडर जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आपके स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। तो चंदन पाउडर हम ले लेंगे वन टीस्पून, जिसे हम सैंडलवुड पाउडर भी बोलते हैं। नेक्स्ट जो हम यहाँ पे लेने वाले हैं वो हम लेने वाले हैं यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी यानी कि फुलर्स अर्थ। अच्छा, अभी जो सीज़न चल रहा है इसमें आप देखेंगे आपको पसीना भी बहुत आ रहा है, गर्मी भी हो रही है अचानक से। तो जिनकी भी ऑयली स्किन है उनके लिए मुल्तानी मिट्टी बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आपकी ड्राई स्किन है तो भी आपको फ़िक्र नहीं करनी है, लेकिन आपको यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी थोड़ा सा ऐड करना है, आपको नुकसान बिल्कुल भी नहीं पहुँचाएगा। जो भी चीज़ें मैं बता रही हूँ बस आप ऐड करते जाइए, लास्ट में हम बताएंगे किस तरह से किसको लगाना है। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून जितना ही मुल्तानी मिट्टी भी ले लिया है। अब जो हम यहाँ पे लेने वाले हैं वो है लिक्विरिश पाउडर यानी कि मुलेठी पाउडर। अब मुलेठी पाउडर हम सबको पता है स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है, स्किन को डी टैन अगर आपको करना है स्किन को, या फिर आपको इवन करना है अपने स्किन को, या आपको एक से दो टोन अपने स्किन को ठीक करना है, यानी कि अगर अगर टैनिंग की वजह से आपकी स्किन जो है डल हो गई है, डार्क हो गई है, या फिर दाग धब्बे बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, थोड़ा सा पिगमेंटेशन वगैरह आ गया है, इन सब के लिए ये जो है लिक्विड पाउडर बहुत अच्छा है और इसे आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। इस फेस पैक में आपको लिक्विड पाउडर लेना ही है। ये आपको आसानी से अमेज़ोन पर मिल जाता है, इसका पाउडर मिल जाता है। आप चाहें तो इसका जो जड़ होता है उसे भी लेके आ सकते हैं, उसे भी पाउडर बना सकते हैं, बट वो इतना फाइन पाउडर नहीं बन पाता है। तो मैंने यहाँ पे अमेज़ोन से बाय किया हुआ था, वो मेरे पास है, तो इसे भी आपको लेना है। और ये आपको लेना है वन टीस्पून, तो तीनों का हमने वन टीस्पून डाल दिया है। नेक्स्ट जो हम यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे वो है थोड़ा सा टर्मरिक। टर्मरिक अगेन अगर आपको एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है या फिर कुछ भी फंगल इन्फेक्शन हो रहा है चेहरे पे, धूप पे बहुत जा रहे हैं तो आपको इचिंग वगैरह की प्रॉब्लम हो रही है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होता है इसमें, इस वजह से हम यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं वाइल्ड टर्मरिक का यूज़ कर रही हूँ, हो सके तो आप वाइल्ड टर्मरिक का ही यूज़ कीजिएगा। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन ले सकते हैं। एक बार आपको इसे बना के रखना है। तो जितना भी हमने one teaspoon one teaspoon one teaspoon लिया हुआ था, अब यहाँ पे जो हम टर्मरिक लेंगे वो हम हाफ टी स्पून लेंगे, हाफ टी स्पून लेके इसमें डालेंगे। नेक्स्ट जो हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं वो है हमारा ओट्स का पाउडर। ओट्स का पाउडर आपको ले लेना है टू टीस्पून। अब ओट्स का जो पाउडर है ये हल्का सा दरदरा होता है और ये आपके स्किन को हल्का सा, बहुत हल्का सा स्क्रब करता है। जब आप इसे कंटिन्यू लगाएंगे इस पैक को तो ये हल्का सा स्क्रब करेगा, जिससे भी डेड स्किन जो होगी आपकी वो हट जाएगी, पोर्स आपके क्लियर होने लगेंगे, स्किन आपकी स्मूथ होने लगेगी, मेकअप बहुत अच्छे से बैठता है इसमें। अगर आप मेकअप नहीं भी करते हैं तो नॉर्मल जो अपना टोनर, मॉइस्चराइज़र, सीरम वगैरह लगाते हैं वो भी बहुत अच्छा सा लगता है, काफ़ी अच्छा ग्लो आता है। तो इसीलिए यहाँ पे हमने इसमें ओट्स का पाउडर डाला हुआ है। चावल का आटा या फिर मसूर दाल का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, बट वो जो है थोड़ा सा हार्श होता है चेहरे पे, बट ये जो ओट्स का पाउडर है ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है और हर किसी को सूट करता है। तो हर कोई इस फेस मास्क को लगा पाए इसलिए हमने यहाँ पे ओट्स का पाउडर डाला है। अगर आपको लगता है कि आपको चावल का आटा ज़्यादा सूट करता है या फिर आपको मसूर दाल का पाउडर ज़्यादा सूट करता है तो आप उसे ऐड कर सकते हैं ओट्स की जगह पे। तो अब हमने इसे डाल दिया है, डाल के बना लिया है। अब ये जो हमारा फेस पैक है ये बन के रेडी हो गया है। अब इसे लगाने का तरीका देखना है। अब हम देख लेते हैं किस कैटेगरी के स्किन के लोग जो है इसे किस तरह से लगा सकते हैं। आपकी ऑयली स्किन है, आपकी ड्राई स्किन है या फिर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है, इनमें से जो भी आपकी स्किन होगी आपको अलग-अलग तरीके से इसे यूज़ करना है।
अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इस पैक को लगाने के लिए थोड़ा सा शहद का यूज़ करेंगे और इसके साथ ही थोड़ा सा आप यहाँ पे दही का यूज़ करेंगे। आप दही के साथ इसे लगाएँगे तो इससे क्या होगा, इससे आपको ये जो पैक है काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट देने वाला है। जो शहद है वो नेचुरल ह्यूमेक्टेंट का काम करता है, तो आपके फेस पे जो मॉइस्चर है उसे बना के रखता है। कभी-कभी हम देखते हैं हमारे चेहरे पे ड्राई पैचेस हो जाते हैं और ये जो ड्राई पैचेस होते हैं ये मोस्टली आपको ड्राई स्किन वाले में बहुत देखने को मिलती है। इसके साथ ही कॉम्बिनेशन स्किन वाले में भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। इसीलिए हनी तो आपको ऐड करना ही है। हनी ऐड करेंगे और इसके साथ ही आप करेंगे दही। इन दोनों को ऐड करके मिक्स करके आपको इसे लगा लेना है। अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है तो आप कॉम्बिनेशन स्किन में आप चाहें तो कच्चा दूध भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो दही भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपको कंफर्टेबल हो आप उसे ले सकते हैं, उसे लेके यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको इसमें हनी अगेन ऐड करना ही है। हनी जो है वो बहुत अच्छा सा ग्लो भी देता है, इस वजह से हनी जो है हर स्किन के टाइप के जो भी लोग होंगे सबको लगाना है, तो सबको आपको हनी तो ऐड करना ही है। लेकिन जो कॉम्बिनेशन स्किन वाले हैं आप देखेंगे, क्योंकि अब वेदर भी चेंज हो रहा है, अगर आपको लगता है ज़्यादा ड्राइनेस आपको लग रही है तो आप कच्चा दूध यूज़ करेंगे। अगर आपको लगता है कि आपकी स्किन जो है नॉर्मल लग रही है तो आप इसमें दही का यूज़ कर सकते हैं। तो जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अब जो ड्राई स्किन वाले हैं वो क्या यूज़ करेंगे? ड्राई स्किन वाले यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, सबसे पहले तो आप यूज़ करेंगे यहाँ पे कच्चा दूध। इसके बाद हनी तो आपको ऐड करना ही है, क्योंकि हमने यहाँ पे फुलर्स अर्थ डाला है, हो सकता है आपको ड्राइनेस फील हो, तो यहाँ पे आपको दो से चार ड्रॉप इसमें ग्लिसरीन की भी ऐड कर देना है। तो जिनको भी लगता है उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई लगती है, डल लगती है, स्किन पे ग्लो नहीं लगता है, तो थोड़ा सा आपको ग्लिसरीन ऐड कर देना है। ग्लिसरीन ऐड कर देने से आपको बिल्कुल भी ड्राई नहीं लगेगा और ये जो मास्क है ये इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो इस तरह से ऑयली कॉम्बिनेशन और ड्राई स्किन वाले इस पैक को बनाएंगे, लगाएंगे। मेरी स्किन जो है वो ऑयली है, तो मैंने यहाँ पे कच्चा दूध जो है उसे स्किप कर दिया है, यहाँ पे मैंने दही डाल दिया है और इसके साथ ही मैंने थोड़ा सा हनी भी डाल दिया है। अच्छा, कभी-कभी मुझे लगता है कि मेरी स्किन ड्राई लग रही है तो मैं इस पैक में थोड़ा सा ग्लिसरीन भी ऐड कर देती हूँ, ऐड करके लगाती हूँ। तो इसको आपको लगा के आपको लगा लेना है, बहुत आपको पतला नहीं बनाना है इसे, थोड़ा सा आपको थिक रखना है। इसे बना के रख लीजिएगा। इस पाउडर को आपको बना के रखना है, आराम से आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक बना के रख सकते हैं। आप चाहे तो महीने भर के लिए भी इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और इसे आपको हर ऑल्टरनेट डे पे लगाना है, हर दूसरे दिन लगाना है। इससे आप देखेंगे आपकी स्किन जो है काफ़ी अच्छी होगी, काफ़ी ग्लोई होगी और स्किन पे जो टेक्सचर वगैरह है वो भी कम होने लगेंगे, दाग धब्बे भी धीरे-धीरे कम दिखने लगते हैं।
और इसको लगा के आपको 15 से 20 मिनट तक छोड़ देना है। जब ये ड्राई हो जाएगा तो हल्का सा आप रोज़ वाटर स्प्रे कर सकते हैं या फिर नॉर्मल जो वाटर होता है उसे स्प्रे कर लीजिएगा। स्प्रे करके हल्का सा स्क्रब करते हुए निकालना है, क्योंकि हमने यहाँ पे ओट्स का पाउडर डाला हुआ है तो हल्का सा स्क्रब भी करेगा वो आपकी स्किन को। और जब स्क्रब करेंगे तो आप जो देखेंगे आपकी जो ड्राई स्किन है वो भी हट जाएगी, स्किन बहुत स्मूथ दिखती है, अच्छी दिखती है। हल्का सा स्क्रब करते हुए आप उसे उतार लीजिएगा। उसके बाद जो भी आप अपना मॉर्निंग रिचुअल्स करते हैं या फिर आप नाइट में लगा रहे हैं तो जो भी नाइट रिचुअल्स करते हैं, टोनर, मॉइस्चराइज़र, सीरम वगैरह जो भी लगाते हैं आप इसके बाद ज़रूर लगाइएगा। तो इस तरह से आपको इस फेस पैक को बनाना है, लगाना है और ऑल्टरनेट डे पे लगाइएगा, आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको पसंद आया है, आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।